दोस्तो, एक किसान हमेशा एक बेकरी वाले को एक पॉंड मक्खन बेचा करता था वह किसान हमेशा सुभा के समय उस बेकरी वाले के पास आता और उसे एक पॉंड मक्खन दे जाता एक बार बेकरी वाले ने सोचा कि वह हमेशा उस पर भरोसा करके मक्खन ले लेता है क्योंना आज मक्खन को तौला जाए इससे उसको पता चल सके कि उसे पूरा मक्खन मिल रहा है या नहीं जब बेकरी वाले ने मक्खन तौला तो उसका वजन कुछ कम निकला बेकरी वाले को गुसा आया और उसने उस किसान पर केस्ट कर दिया मामला आदालत तक पहुँच गया उस किसान को जज के सामने पेश किया गया जज ने उस किसान से प्रस्ण करना सुरू किया जज ने पूँचा कि वह उस मक्खन को तौलने के लिए बाट का प्रेव करता है क्या किसान ने जवाब दिया मेरे पास तॉलने के लिए कोई बाट नहीं फिर भी मैं मक्षन तॉल लेता हूँ जज हैरानी से पूँचता है बिना बाट के तुम मक्षन कैसे तॉलते हो इसका जवाब किसान ने दिया वह लंबे समय से इस बेकरी वाले से एक पॉंट ब्रेड का लोफ खरीता है हमेशा यह बेकरी वाला उसे दे कर जाता है और मैं उतने ही वजन का उसे मक्षन तॉल कर दे आता हूँ किसान का यह जवाब सुनकर बेकरी वाला हक्का बग्का रह गया दोष्टो इससे हमें यह सीख मिलती है इस बेकरी वाले की तरह ही हम भी अपने जीवन में वो ही पाते हैं जो हम दूस्रों को देते हैं एक बार आप सूचिए आप दूस्रों को क्या दे रहे हैं धोखा, दुख, इमानदारी, जूट या फिर वफा दोस्तों हम आशा करते हैं आपको यह कहानी फसंदाई होगी ऐसी फसेनादायक कहानी सुनने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं ऐसी अन्यरोचक कहानी के साथ तब तक के लिए पाई बाई टेक दिया